क्या वाद जानू? शाना मानी चाहिए तुमे नभी? नहीं जानू तुम खलस समझ रही हो मैं तो गेम खेल रहा हूँ यह देख लो किराया दो लेकिन ये गेम तो फ्री है मेरे मुबाइल में है इसका कराया क्यों दो? नभी टैक्सी का कराया दो लेकिन मैंने तो टैक्सी चलाई नहीं है कराया किस बात का? मैं टैक्सी में बैटकर आई हूँ नभी उसका कराया दो खुबसूरत टैक्सी में तुम आई हो कराया तुम दोगी नभी खुबसूरत तुम जानती हो मैं कितना असूल पसंद आदमी हूँ टेक्सी में तुम बैटके आई हो, असूलन किराया तुम्हें देना चाहिए अच्छा? हाँ इस गर में तुम रहते हो ना? तो फिर किराया मेरे पापा क्यों देते? क्योंकि वो एक असूल पसंदाप्मी है, सिंपल ओ गॉड क्या हो डार्लिंग, पानी लाओं? नबीर, तुम्हें मेरे जरा भी ख्याल नहीं है ख्याल है, इसलिए तुम पूछ रहा हूँ, पानी लाओं नबीर, मैं पूरा पूरा दिन गर्मी में टाक्सी में घूमती रहती हूँ और तुम घर बैठके गेम खेलते हो तो क्यों गूमती हूँ टेक्सी में? मेरी तरह घर में बैठो अराम से मैं तुम्हारी तरह घर में नहीं बैठ सकती तु जिस तरह दिल करें वैसे बैठ चाओ नबीर, मैं जा रहेंगो सुनो सुनो जानू, टेक्सी वाले को 15-20 रुपे टेप दे देना पतने कब से बचारा करनी में खड़ा है मैं पापा को फोन करने चाह रही हूँ तुम टेक्सी का किराया भी अपने पापा से मांगोगी तुम्हें शर्म आने चाहिए खुब सूरत है मैं अब तुम्हारे साथ नहीं रह सकती तो कोई मस्टना नहीं चानू अला करे करे रहते हैं इसमें इतना नाराज होने की क्या बात है हेलो पापा कौन बोल रहा है नहीं मैं पापा बोल रही हूँ आप किसका पापा बोल रही हूँ पापा मैं खुब सूरत बोल रही हूँ किसको बोल रही हो आपको बोल रही हूँ यार तेंक यू लेकिन आप हैं कौन? पापा, मैं आपको कुछ याद है वही तुम्हारी आवास को क्या हुआ? तुम्हारे फून में कोई मसला है? गले में मसला है पापा फून के? नहीं मेरे बोलो मेरी बेटी, क्या बात? पापा, मैं तंग आगी हूँ इस आदमी के साथ नहीं रह सकती, मैं घर आरी हूँ वापा बेटा, मैं घर पे नहीं हूँ पापा, मैं मजाक नहीं कर लिए, मैं बहुत तंग आवी हूँ इतना काहिल आदमी है, जब देको घर में पड़ा रहते है मैं नहीं रह सकती, इसके साथ और अच्छा बिटा मेरी बात सुनो मेरा एक दोस्त है जावेद वो दो-तिन रोस के लिए कराची आ रहा मैं उससे कहूँगा कि वो नबील से मिले ठीक है? अरे नबील को जॉब करनी ही नहीं है पापा वो कभी नहीं मिले गा उनसे बेटा तुम नबील को मत बताना जब नौकली मिल जाएगी तो सब ठीक हो जाएगा हाँ ये ठीक है एक्सलेंट पापा बाई प्रेखल ये आप अंगूर के साथ क्या कर रही है माजी? इनका नाम रिजवान है नादिया महिमूद तेखे, मुझा आप दोनों से एक बहुत जरूरी बात करती है ये जरूरी बात क्या होती है? जो ये करने वाली है आपको कश्रा पतर चलाएगे, क्या करने वाली है? प्लीज आप लोग एक दफा सुन तो ने हाँ बोलो हाँ अरे तुम बोलो यार मेरे पापा के दोस्ता रहें कहां हमाने घर और कहां मैं अपने घर में किसी भी किसम की कोई पार्टी नहीं होने दूगा तुमका अपना घर नहीं है उधर इंतिजाम नहीं हो सकता अरे यार मेरे पापा के दोस्त नबील को नौकरी देन नबील को ये नहीं पता चलना चाहिए ये क्या? क्या अंकल उसे नौकरी देने वाले है? दस मरा हजार की नौकरी वो नहीं करेगा पचास हजार की नौकरी है क्या? पचास हजार? नबील! नबील! ये क्या कर रही हो? बेटे को वाज दे रही हूं प्ले खो उसको पता नहीं लगना चाहिए कि मैं इसको वाज दे रही हूं नहीं कि उसकी नौकरी लगने वाली है अज़ एक तफा अंकर मुत मैं हिनोच है बहुत हम आखा लो है हाँ चल यार चल उस पार चल दुनिया नहीं है बबा खो चल यार चल उस बार चल दनिया नहीं है हर बबल चल बबल बनाते चलते हैं दर्या के बार निकलते हैं इस बार की देखी जाएगी पर उस बार निकलते हैं यार बबल बना है चलता जा कोई आ है जाहे चलता रा आरे बबल पुलाए चलता चाह कोई आहे चाहे चलता जोड़ा यह क्या है? जूस है नभील हाँ जान तुम्हारी तबीयों तो ठीक है ना? बिल्कुल जीक है नभील वो पापा के एक दोस्तार है हमारे गहर दो दिन के लिए क्या? हाँ अचली वो होटेल में रहना चाहते थे लेकिन मैंने का आप घर पे देना हमारे बहुत अच्छा किया खुबसूरत हाँ हाँ हमारा घर उन्हें होटल से आदे पैसो में पड़ेगा नभी वो मेरे पापा के दोस्त है तो क्या हुआ? तो क्या हुआ? तुम्हारे पापा तो नहीं है न? नभी देखो उनके सामने उल्टी सी दे बाते ना करना आप तुम कोई पापा क्या कह रहे थे? बहुत सखी आदमी है बहुत बड़ा देल है अगर वो खोश हो जाए ना किसी से तो वो बहंगे से महंगा गिफ देते हैं कब आ रहे हैं? शाम को अच्छा क्या हुआ? किस के हाँ? हमताज हमताज के हाँ? अरे बाबा इतनी तयार क्यों हो रही हो? हाँ वो आने वाला है ना वो कौन? वो जो सब के घर आते हैं हमारे घर नहीं आते फुरिश्ते? नहीं वो जो घर की मुंडेरों पे कवे बैठके कहाए कहाए करते न उसके बाद जो आते हैं ओ पत्थर अब देखो मेहमान आने वाला है उसके सामने ये सब मत करना हाँ आ गया मेहमान कहाँ? आने वाला है ना इसलिए उत्ते आर्शया रो रही हूं आप भी नहाद होकर कपड़े पैन ले अरे बही इतनी जिल्दी सुखाएगा कौन? आपको? कपड़ों को रमीज? रमीज सुखाएगा? पहमानों के सामने अच्छा वो पढ़ना चाहिए वो क्या? वो जो अंग्रेजी में पढ़ता है मुझे क्या पता भई मैं तो हमेशा उर्दू महीं पढ़ता हूँ अब मैं नहाने जा रहा हूँ तुम देखो कितनी बक्त मीजी की है आपने है दर्वाजे पर देखो है वाज वह वह वाले दर्वाजे पर तने श्रीरों में कौन हो भाई आप कौन है नहीं यह धूब का चश्मा है तो फिर आंखों पर क्यों लगाया हूए देखने के लिए तो क्या आंखों पर लगाने से नजर आता है और हाथ में पकड़ो तो गयब हो जाता है मुझे खुबसूरत से मिलना है हाँ बोलो बोल तो रहा हूँ मुझे खुबसूरत से मिलना है वो इस घर में मुझसे ज़्यादा और कौन खुबसूरत हो सकता है अरे आप हैं कौन मैं इस घर की वो हूँ वो कौन वही जो मालक की होती है नौकरानी चुबह तूने मुझे नौकरानी बोला हाँ मैं तो पुछ रहा था कौन है माही कोई नौकरानी के दो सब आप कुछ रहा है कोई ने बैटाजी कौई आप चुछो रहा नौकरानी के बारे में पूठ रहा het अंकर आपчив काई कौन है यह माही यह वह है जो नबील को नौकरी देंगे कौन बील मेरा शोहर के पास नौकरी नहीं है माजी नभील आपका बेटा है मुझे आपको अपना बस मुझे माफ करते हैं कोई बैप नहीं अंकर आप अंदर आएए ना ने ने मैं नहीं अंदर आने दूगी आप जब तक आप मुझे वो नहीं करेंगे वो क्या? वोई जो निराजगी के बाद मनाने के लिए करते हैं माजी ने माजी नहीं वो अरे आप मुझे फ्रीज माफ करते हैं हां, माफ, अल्ला दी कस्मे, माफ करते हैं, मुझे वपड़ने, मैं आपको उंदर नी आने तूंग गर, chief है, तो फिर yeah yeah belki, और कर आजो इंजा वे अउनकल आप इने छोडें प्लीज मैं कैसे छोड़ सकता हूं यहां प्लीज थेंक यू नहीं आप यहां बैठें नहीं नहीं अपने धर यह नहीं मेरा ख्याल है मैं खड़ा ही रहता हूँ नहीं प्लीज अंकल आप बस बैठ जाए ना बेटा तुम्हारा शोहर नजर नहीं आ रहा है ला वो है यह नहीं तो नजर के दर से आता है उसने यहा तुम्हारा शोहर नहीं है पुछ सिदीकी ने तो कहा तक है अंकल वो अपने कमरे में आ रहें कमरे में क्या कर रहा है अरे यह वो कैसे बता सकती है नबील बहुत खुदार इनसान है यह जो आपने इनसान कहा वो नबील को कहा प्रेवूत सहाब देखो बेटा, अगर नबीर समझ में आया तो नौक नी दूँगा, ऐसे नहीं डान अच्छा, तो मेरे खिलाफ साधिश हो रही है नबीर बेटा, कुछ कर नबीर, देखो कौन आया है तुम चारों में से? ये राइटर लिखता ही ऐसे नबीर चावेद अकल आये तुम से मिलने अरे, कैसे अंकल आप? क्या हाल हो गया आपका? मैं ठीक हूँ, तुम सुनाओ सब के सामने? चलो, अकीले में बात कर लो माजी, जब तक नबील और अंकल गपशप मार रहे हैं, हम चल के खाना बनाएं? मुम्ताज? हां जी, तुम से कुछ पूछ रही है हां जी, क्या? खाना? ने, मज़ भूख नहीं है, मेटा तुम खाना खाने के लिए नहीं कह रही है, खाना बनाने के लिए कह रही है जब खाना नहीं है, तुम बनाना क्या? अंकल, आप क्या पसंद करेंगे खाने में? बढूंट खूँए अंकल मैंने नहीं गेम ईंस्टॉल करा है मुबायल में वह खेल रहा है आज हम आज कभिक नवापनी स्थ्री आपनी स्थाइव ओना भी करता है लोग फिर नौख कर ने का सोचा वगजा बिता शादी से पहले मैं काम की बात कर रहा हूं मैं भी बड़े काम की बात कर रहो अंकल शादी से पहले बड़ी लड़की यह दी भाई के पास तुम्हारे भाई के पास? ने ने, मेरे पास बेटा मैं जॉब की बात कर रहा हूँ कभी तो सोचा होगा कि जिन्दिगी में क्या करना चाहते हो हाँ अंकल, मेरी बड़ी खाहिश थी के मेरी डिवीडी की दुकान हो और मैं किसी को डिवीडी कराए पे न दूँ क्या? जी मुमूँ मुमूँ ये लो, ये बना लो खाने में कताब? उहां, किताब में जो लिखा है जो, वो तो बकरे खाते हैं, निसीम बेगी बात है, महमूद बकरे महमूद खाते हैं? अरे बबाब मुमू, इस किताब में जो लिखा है ना वो बकालो अच्छा हाँ क्या हुआ, गलत किताब तो नहीं आ गई अरे नहीं, यह देखो लाई, यह तरकीब लिखी है महम, महमू, ऐसे नहीं करो रख, दिये लो, दिये बना, ठीक है, चल्दी करो, शाबज यार आज नहीं, कल रात को पार्टी रखते हैं आज मैंने अंकल आयो हुए हैं घर पर एक सेन होल कर अंकल, आप पीते हैं आप क्या? नहीं, नहीं, रहने दे, तु कल रात की पार्टी रख ले ओके टेक केर, बाई टोने दोस्ते बाद कर रहा था तुम्हें ये शौक भी हैं? नहीं, नहीं, मैं तो कभी-कभी दोस्तों से बाद करता हूँ छोड़े, आप क्या कह रहें? भई, मैं ये पूछना चाहरा हूँ कि तुम्हारे ख्याल में एक मारकेटिंग परसन या सेज्वन की क्या सेलरी होनी चाहिए? चार-पांच लाग कम से कम हैं? ये कुछ जादा नहीं है? देखें, अगर मैं गई नौकरी कर रहा होता और मेरे जो अंडर लोग काम कर रहे होते मैं तो उनको इतनी दंखा देता बेदा जब भी तुम नौकरी करो मुझे जरूर अपने पास रखना नो प्राब्लम उंकल, नो प्राब्लम एक्सक्यूज में आया मुझे नौकरी देने आइफूज, खुद एक महीना दफ्तर जाने के काबन ली रहेंगे एंकल, आप तो यहां जाब्लम माजी, क्या खुश्बू आ रही है? हाँ, सेंटेजर चिड़का है खाने में? नहीं, कपड़ों पर लेकर खुश्बू तो खाने से आरही है माजी खुश्बू खाने से नहीं, बेपकॉफ लगाने से आती है चल जा मुझे लगाने दे खुश्बू? नहीं, खाना अचल लगाए अमकिर आप लगाए अंपकर आप क्ये ट्राइक करें ओकी बेगम आपने भी खाना भाज अच्छड़ा ऑफ को आज बड़े अच्छे के बाद तो अबड़े घखना का है ठांक यू यह वाज का से आ रही है अंसरफ ना बाद जुका टाप को ना चोड़ गये गुपाय मैं बद नश्याँ मुझे आपसे यह उमीद निजी जेजे नवील बेता नवील बेता जी ऑंकल मैं बात कर पर हूं आपसे एक तो घंटे में बाहर निकलका एक तो घंटे हैं अंकल इतना टाइम तो लग जाता है मुझे अंदर इसमय कुरों पिता कङ़ आपको दुखो रहे क्या सबस्क्राइब एक में इसमयरे को प्रहुतितने मुझी सबस्क्राइब में दॉस्य से विट्रilton के रख कर जाया कर अबाहर दॉन के लफट अब इस एकलमा मिंग्या कि मैं आप टूट जायगा से लिए ठूटने जायाओ हो हो सब अंदर कोई हो करे मुझे बेटी पसंद है बेटी होगी मैं कहने यू वाष रूम में में मैं रह बेटी ओगी क्यों कियों तो निकलने वाली यहां आपकी जान नो फोः नबी कि अरे बाहर निकलो हैं अरे करना आक जो हैं आंकर आप गबराइए मताउनimes चावी वाले को बिल बाती हूं क्योंलाओ को मुझो पोटर जाना है है एक्राय नीघा है परचल्ट ऑंकर पाren, चलेयर चले बार चल दनिया नहीं है बबाब नबील ने जहां बूच के अंकल को बगाया है यहां से यह नबील कौन है बना मेरा खालू आपके खालू जिन्दा है था अच्छी खासी नौकरी मिल रहे थी वो भी पचास हजार रुपे की बहुत सुन लिया मैंने आज के बाद इस घर मेरी नौकरी की कोई बात नहीं करेगा इसका मतलब है कि तुम पूरी जिन्दगी नौकरी नहीं करोगे जब तक मेरे घर के दर्वाजे पर अपॉइंटमेंट लेडर खुद चल के नहीं आता मैं नौकरी नहीं करूँगा इसका मतलब है कि ये सारी जिन्दगी नहीं करेगा क्या? मैं देखिए तो आखर किसकी बात मानेगा अरसलान? माजी नबील नबील की बात मानेगा? शुकेरी नबील को बुलाईए नबील! नबील! आगा नबील माजी ये देखें ये इस लफाफे में नबील आया है नहीं माजी इस लफाफे में नबील के लिए एक सुप्राइज है क्या है? तुम्हारा अपॉइंट में लाजाओ अब तु खरोगे ना नोक्री जानू क्या है